हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों लाया हूँ आपके लिए Yes Bank latest update, Yes Bank latest news, Yes Bank latest share price और टारगेट के साथ बताऊंगा कि इसमें आप क्या कर सकती हो। बहुत सारे लोग इसमें फंसे पड़े हैं, बहुत सारे कमेंट आते हैं, तो सोचा कि एक वीडियो बना के अपडेट कर देता हूँ। छोटा सा तीन या चार मिनट का वीडियो अपडेट होगा, अच्छा लगेगा तो शेयर और लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर सकते हो। साथ में बेल को मतलब सब्सक्राइब के साथ बेल नोटिफिकेशन होता है ना, उसको दबाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों Yes Bank में कल याद होगा एक छोटा सा अपडेट दिया था वीडियो के माध्यम से। बहुत सारे लोगों का वहाँ नीचे कमेंट मैंने पढ़ा तो लोगों ने मज़े लिए, स्वाद लिया, ये बोला कि ये स्टॉक तो कल अपर सर्किट लगाने वाला है। और दोस्तों देख सकते हो स्टॉक ने आज अपर सर्किट तो नहीं लगाया, लेकिन हाँ नीचे गिर गया। जैसे मैंने स्टॉक में बोल कल के वीडियो में बोला था ही नीचे गिरेगा। क्यों गिरेगा दोस्तों? लोगों को लग रहा था कि स्टॉक के रिजल्ट अच्छे आए हैं, अब ये स्टॉक रॉकेट होने वाला है, यहाँ से दो सौ रुपये क्रॉस हो जाएगा। लोगों को शायद ये लग रहा होगा शायद, क्योंकि बहुत सारे लोग दो सौ रुपये के लेवल्स में फंसे पड़े, इसलिए उनको ये लगता है कि ये दो सौ रुपये जाएगा। ठीक है, चलो यार अब देखो यार, मैं आपको एक सिंपल से एडवाइस देता हूँ। मार्केट में हर चीज़ ना प्री प्री प्लान्ड होता है, ठीक है, मतलब हर प्राइस आपको डिस्काउंट में मिलता है। जो खबर थी स्टॉक के प्रॉफिट की, ये खबर आपको कल पता चली है, परसों पता चली है, लेकिन जो उसके प्रमोटर्स होते हैं, बड़े बड़े जो प्लेयर्स होते हैं, उनको ये खबर बहुत पहले से पता रहता है। तभी तो स्टॉक देख सकते हो तेरह रुपये से यहाँ इधर से, तभी तो स्टॉक में इतनी बड़ी मूवमेंट आई है जो आपको यहाँ देखने को मिली है। तेरह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था एक महीने पहले, तेरह से बीस रुपये तक गया। यही मूवमेंट में उन बड़े प्लेयर ने पैसा कमाया। और यहाँ पर जो रिटेल होता है, जब न्यूज़ आउट हुई तो उन्होंने यहाँ बाय करना इसको स्टार्ट किया होगा, जहाँ मुझे लगता है जो लोग फंसे हैं, जिन्होंने नीचे कमेंट किया है, जो कमेंट करता है वही तो मेरे ख्याल से फंसते होंगे, यहाँ के इन्होंने फंसाया, फंसे होंगे बेचारे। तो मैंने तो बहुत बोला था क्लियर कि भाई स्टॉक को बेच दो, ये स्टॉक पंद्रह रुपये के लेवल आपको दिखा सकता है। क्यों दिखा सकता है? देखो क्यों दिखा सकता है, उसका रीजन समझिए। अब रीजन रीजन विदाउट रीजन या कुछ नहीं काम होता है। देखो रीजन समझो, मैंने आपको एक स्ट्रैटेजी बताई थी स्टॉक के ऊपर, इसमें डार्वेस बॉक्स करके एक इंडिकेटर है, उसको आप ऐड कीजिए, ठीक है। अभी मैं इंडिकेटर लगा रहा हूँ आपके सामने, तो देख लेना। तो यार दोस्तों ये इंडिकेटर है वो डार्वेस बॉक्स करके, इसको अप्लाई कर देता हूँ मैं, ठीक है। अप्लाई करने के बाद सेटिंग जो है सिंपल वही रहेगी जो है। अब आपको दिखाता हूँ इसमें हमने ये कैसे पता करा कि स्टॉक नीचे आ सकता है इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग, क्योंकि इंडिकेटर तो बहुत फेवरेट होता है रिटेल का। तो देख लेते हैं ये इंडिकेटर क्या हमें बताता है, कैसे बताता है। एक बार पॉज कर लेता हूँ फिर दोबारा आता हूँ। दोस्तों देख सकते हो ये डार्वेस बॉक्स मैंने अप्लाई करा हुआ है। और देखिए दोस्तों मैंने कल आपको यही समझाया था, ये देखो डार्वेस बॉक्स में इसमें ये बन रहा है, ठीक है, ये ब्रेकआउट हो सकता है, ठीक है। ये ब्रेकआउट कल हो गया, क्लोज कर दिया नीचे। और जैसे ही इसका सोलह रुपये पच्चीस पैसे पचास पैसे था मेरे ख्याल से ब्रेक होगा, स्टॉक डेफिनेटली रॉकेट हो जाएगा नीचे की तरफ, मतलब काफ़ी तगड़े लेवल देख सकते हैं नीचे की तरफ। अब देखिए दोस्तों, अगर डार्विस बॉक्स की मैं स्ट्रेटजी की बात करता हूँ तो हमें टारगेट क्या निकल के आती है। अगर ये बॉक्स यहाँ पर किसी बंदे ने सेल किया है इसको सत्रह रुपये के आसपास, और अगर बीस रुपये का स्टॉप लॉस लगाता है इसके हिसाब से, तो वो कम से कम सत्रह में अगर वो सेल करता है तो बीस का स्टॉप लॉस है, तीन रुपये तो उसका वन टू वन का निकल के आता है। मतलब सत्रह में सेल करेगा तो, तो वो वेट करेगा, सत्रह माइनस तीन कर लो कितना होता है, पढ़े लिखे तो मुझे लग ही रहे हो, चौदह रुपये का होता है, ठीक है, पहला टारगेट। फिर जो दूसरा टारगेट निकल के आता है ग्यारह रुपये का। तो भाई मेरे हिसाब से अब स्टॉक ये दस रुपये और ग्यारह रुपये के आसपास आ सकता है। पहला टारगेट हमारा क्या है, चौदह रुपये का सेल की तरफ, ठीक है। तो भाई अगर आप अगर प्लान कर रहे हो स्टॉक को बाय करने की, तो भाई आंखें बंद करके बाय मत करना, जब तक कोई प्राइस एक्शन नहीं बनता है आप बाय मत करना Yes Bank को। अभी इसके जो टारगेट है सेल की तरफ ही है। पहला टारगेट स्टॉक का चौदह रुपये का है डार्विस बॉक्स के अकॉर्डिंग, ठीक है, और जो दूसरा टारगेट ग्यारह रुपये का है। तो जब तक प्राइस एक्शन नहीं बनता है या दोबारा से कोई नया डार्विस बॉक्स नहीं बनता है बाय की तरफ, आप बाय मत करके चलना। अब आप बोलोगे सर अब मुझे तो एक ये भी फील आ रहा है अंदर से कि ये स्टॉक अब जीरो भी ना हो जाए, जीरो मतलब दो या तीन रुपये ना आ जाए। क्यों? अब देखिए दोस्तों, ये जो डार्विस बॉक्स है ये ना बहुत तगड़ी स्ट्रेटजी है, ये कभी कभारी बनती है स्ट्रेटजी, हर बार नहीं बनती है। ये आर एस आई नहीं है कि भैया हर बार बनती जाए, हर घंटे में बनती जाए, नहीं, ये कभी कभार ही होता है ये सीन। देखिए एक ये यहाँ पर बनाया आज, ठीक है, अब थोड़ा बैक में जाकर आप देखोगे डेली चार्ट में इसको देखो, एक बना था आपका ये रहा, ये बना था मार्च से लेके अगस्त के बीच में, और देखिए जैसे ही ये ब्रेक हुआ, आपको साफ दिख रहा होगा चार्ट में, जैसे ही ये ब्रेक हुआ लगातार स्टॉक देखिए दोस्तों नीचे आया और ये स्टॉक गया पाँच रुपये तक, उसमें पाँच का लो लगाया था इसने। तो अब दोबारा से बॉक्स बना है, ठीक है, ये अभी दो हज़ार इक्कीस में, और ये बॉक्स बना है आपका सत्रह रुपये के आसपास। क्या ये स्टॉक अब, क्या ये स्टॉक अब दो रुपये आ सकता है? तो आप देख लीजिए दोस्तों, ठीक है। तो मैं इसलिए मैं कह रहा हूँ, अगर आप सोच रहे हो कि स्टॉक को मैं बाय करूँ, तो भाई मेरे हिसाब से अभी तो आप बाय मत करना Yes Bank को, वेट करो प्राइस एक्शन का, जब तक कुछ प्राइस एक्शन नज़र नहीं आता बाय करने की आवश्यकता नहीं है। Yes Bank डेफिनेटली अब आपको, ठीक है, लेवल मैंने आपको बता दिया, वहाँ के लेवल दिखा सकता है। बाकी आप न्यूज़ जो भी आए, न्यूज़ में फ़र्क नहीं पड़ता है। प्राइस एक्शन हमें वो तो बोल रहा है Yes Bank का कि भाई ये डेफिनेटली स्टॉक नीचे आ सकता है। आपको मैंने समझा दिया कि मैंने कैसे निकाला था Yes Bank में कि हम, हमें नीचे के टारगेट दिखा सकता है। तो आपको समझ आ गया होगा, जो कल के वीडियो में आपने जो कमेंट किए थे प्यारे प्यारे, उनको तो आप थोड़ी अकल मिल गई होगी कि हाँ Yes Bank में हमें नीचे के लेवल दिख सकते हैं और आज प्रूफ हो चुका है। चलिए फिर मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। कुछ समझ आया लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, और देखते हैं फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में ना भाई। चलो बाय।